हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। रोज़ की तरह लेकर आए हैं आज भी बहुत ही काम का यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स, जिसे देखकर डेली लाइफ का काम होगा आसान, आपके साथ में समय की बचत होगी। तो चलिए आज का जो वीडियो है शुरू करते हैं। आज का वीडियो है दोस्तों चाय बनाने को लेकर। देखिए हम लोग सुबह शाम चाय बनाते हैं और चाय हम लोग इस तरीके से छान के पी लेते हैं और पीने के बाद जो चाय पत्ती हमारा बचता है उसे हम लोग खंगार के कूड़े में यानी कि डस्टबिन में फेंक देते हैं। तो ऐसे ही ना फेंका करिए, ऐसे अगर हम लोग फेंक देते हैं तो हमारा डस्टबिन भी काफ़ी गंदा हो जाता है। तो जब भी चाय पत्ती को फेंकना हो तो देखिए चाय पत्ती को हमें यूज़ में लेना है और इसमें जो अदरक हम डालें इस अदरक को भी हम यूज़ में लेंगे। तो इसे धुल के हम रख देते हैं ताकि हम सब्जी वाले मसाले बनाते हैं तो मसाले में इसको पीस देते हैं तो हमारा सब्जी में अदरक यूज हो जाता है। और दोस्तों ये जो चाय पत्ती है इसे हम फेंकेंगे नहीं, देखिए इसे हम धुल दिए हैं पानी से। धुलने के बाद इसे इस चाय पत्ती को कोई भी हरा भरा प्लांट है उसके जड़ में डाल दीजिएगा तो खाद का काम करेगा, कीड़े मकोड़े नहीं लगने देगा, हरा भरा प्लांट रहेगा। आइडिया अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगला आइडिया है दोस्तों, यहाँ पे जब भी हम लोग मोटे कपड़े में सिलाई करने बैठते हैं, जैसा कि जीन्स वगैरह हो गया, ट्राउज़र हो गया, जो जैसे कि कमर में जीन्स का तो कपड़ा मोटा होता है और ट्राउज़र वगैरह का कमर जैसा कि रबड़ ये सब में हमें सिलाई करना होता है, तो ये जो सुई होता है सुई आसानी से घुसता नहीं है मोटे कपड़े में। तो जीन्स को ही ले लीजिए। तो जब भी जीन्स में सिलाई करना हो तो सुई में, तो दोस्तों देखे होंगे कि कभी कभार क्या होता है कि सुई में जंक वगैरह भी लगा रहता है तो आसानी से सुई नहीं चुभता है जीन्स वाले कपड़े में। तो यहाँ पे ले लेना है नेल कटर। नेल कटर दोस्तों ले लेना है। नेल कटर में जो ये नाखून सेविंग वाला दिया रहता है भाग, इसमें हमें सुई को इस तरीके से रगड़ के और अच्छे से क्लीन कर लेना है। जितना भी अगर जंक वगैरह लगा होगा सारा एकदम से क्लीन हो जाएगा। और इसका जो नोक है, नोक भी बहुत ही अच्छा से बन जाता है। देखिए कितना आसानी से घुस पा रहा है। और जो पहले हम घुसा रहे थे सुई में धागे, सॉरी जीन्स वाले कपड़े में सुई कर रहे थे, लगा रहे थे सिलने के लिए, तो नहीं जा रहा था, आर पार हो रहा था। देखिए दोस्तों इस तरीके से इसका नोक भी बहुत ही अच्छा से बन जाता है सिर्फ एक छन्नी की मदद से। तो छन्नी की मदद से कितना भी मोटा कपड़ा हो उसमें आसानी से सिलाई कर सकेंगे। तो अगर स्टील का छन्नी बेकार हो गया है उसे नहीं फेंकिएगा बेकार समझ के। तो चलिए अगला आइडिया देख लेते हैं। अगला आइडिया है दोस्तों चाकू छुरी को लेकर। देखिए चाकू छुरी हमारा पुराना होने लगता है तो इसमें धार कम जाता है, तो धार कम जाता है तो हमें लगता है कि जाएं हम इसे लुहार के पास पजवाने, तो क्यों ना घर पे ही हम कम चलाऊ पजा लें और हम काम करें। तो यहाँ पे जो हमारे दिवाली वाले पुराने दीपक बचे हैं, मिट्टी वाला दिया बचे हैं दोस्तों, उसी से देखिए हम अपने चाकू में आसानी से धार लगा सकते हैं। तो उतना तो नहीं लगेगा, फिर भी काफ़ी अच्छा लग जाता है दोस्तों, जिससे हम अपने काम कर सकते। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा से धार सार्क हो जा रहा था। नहीं तो ऐसे वीडियो हम और भी बना चुके हैं, जो चिमनी मिट्टी वाला जो कप होता है उसमें भी धार आसानी से चाकू में लग जाता है।
तो चलिए अगला आइडिया देख लेते हैं। अगला आइडिया है दोस्तों, यहाँ पे पैन में हम पानी चढ़ा दिए हैं गैस पे और इसमें हम डालेंगे चाय पत्ती। तो हाँ दोस्तों, ये हम चाय पत्ती डाल के और चाय बना रहे हैं। तो देखिए पूरा वीडियो को देखिएगा। तो चाय बना रहे हैं और उसके बाद डाल दिए हैं आधा चम्मच बेकिंग सोडा और थोड़ा सा डाल दिए हैं आधा चम्मच डिटर्जेंट पाउडर। तो तीनों चीज़ों को हम देखिए बढ़िया से उबाल आने लगा है। इससे हम क्लीन करने वाले हैं अपने घर के, जो हमारे घर में चांदी के पायल हो या सिल्वर के पायल जो हम लोग पहने रहते हैं तो काफ़ी गंदा हो जाता है। तो गंदे पायल को हम इस तरीके से साफ़ करने वाले हैं। देखिएगा एकदम से चमचमाने लगता है। ये जो तरीका हम बता रहे हैं दोस्तों चाय पत्ती से साफ़ करने के लिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट हो, होता है। देखिए बहुत ही अच्छा से साफ़ करता है पायल को। सिर्फ थोड़ा सा चाय पत्ती ले लेना है और डिटर्जेंट और बेकिंग सोडा और तीनों चीज़ों मिला के देखिए कितना अच्छा से आसानी से एकदम मेरा जो पायल है वो एकदम चमचमाने लगा है, साफ़ हो गया है। आइडिया अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगला आइडिया देख लेते हैं। अगला आइडिया है यहाँ पे आलू को लेकर। देखिए दोस्तों, आलू की सब्जियाँ तो हम लोग बनाते हैं, क्या क्लीनिंग के काम किए हैं आलू से, तो आज हम क्लीनिंग का काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आधा आलू को हम काट लिए हैं और इसमें हमें चाकू से इस तरीके से खोब लेना है ताकि इसका जो पानी है, मॉइस्चर है, वो निकल जाए अच्छा से। और उसके बाद यहाँ पे ले लेना है वाइट कोलगेट, जो हाँ हम लोग दांतों को साफ़ करते हैं वही कोलगेट ले लेना है। देखिए थोड़ा सा कोलगेट मेरा ख़त्म हो गया है, लेकिन हाँ थोड़ा सा निकल गया है जितना हमें चाहिए उतना। और उसके बाद अब हमें यहाँ पे लेना है बेकिंग सोडा। तो आधा चम्मच हम बेकिंग सोडा यहाँ पे लेंगे। बेकिंग सोडा को आलू पे डाल देंगे और इसके बाद अब हम चलिए इसे कहाँ यूज़ करने वाले हैं दोस्तों, वीडियो पूरा देखिएगा। इसे हम यूज़ करने वाले हैं अपने किचन सिंक में। किचन सिंक हमारा खारे पानी का दाग धब्बा निशान, गंदे दाग देख रहे हैं, काला काला सा दाग धब्बा लगा है, तो ईजिली इसे छुड़ाएंगे हम। देखिए ये जो आलू का जो बनाए हैं हम, तो कोलगेट लगा के इससे हम बहुत ही अच्छा से अपनी किचन सिंक को चमकाने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए हम खुद से वीडियो बना रहे थे, थोड़ा सा इधर से उधर मोबाइल हो जा रहा था, इसके लिए सॉरी। तो देखिए बहुत ही अच्छा से आपको किचन सिंक एकदम से चमचमाने लगेगा, साफ हो जाएगा, एक भी दाग धब्बा नहीं रहेगा। कितना भी दाग धब्बा गंदा लगा हो फिर भी सारा एकदम साफ हो जाता है बेकिंग सोडा और कोलगेट और आलू का मॉइस्चर से। तो देखिए अच्छे से इसे हम क्लीन करके और धुल के आप लोगों को हम दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए साफ़ कर लिए हैं और साफ़ करने के बाद चलिए पानी से हम इसको धुल देते हैं। धुलने के बाद आप लोगों को हम दिखाते हैं लाइव प्रूफ। तो ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा से मेरा किचन सिंक जो है चमचमाने लगा। तो आज का आइडिया कैसा लगा दोस्तों, यूज़फुल लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा।
दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों फैमिली में। और न्यू है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हर हर महादेव।